नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल जी एस इस्टीडी पॉइंट पे आज हमें इन्वारिमेंट साइंस की जो टेस्ट स्रीज की क्लास को कंटीनू करते हैं और आज हम देखेंगे टेस्ट निंबर 11 ठीक है तो आपके लिए टेस्ट करना ज एक रगर नहीं देखे हैं तो पहली जाके जाकि वह देखें ताकि आपकी जो समझ है थापिक के बारे में वो विक्षित होगी ठीके हैं उसके बाद ही आप कोले पशिईंट को करने में सच्छम हो पाएंगे ठीक है तो आज का में भुआला पाजर पैला पैंशल एक रसीयन बढ़ान है मीलान कोविच आगे हम देखें उनके नाम को तो उन्होंने ही यह दिये थे यह हमको बताना है इसमें कि कौन सा सिधान उन्होंने नहीं दिया था तो पहला उप्षिन क्या देरक्ए अपका पहला उप्षिन च्छी के मार्गे रूम में वो चलती है यानि कि आपको वह लोग और सन और पास उन्धाकर मेंवो गूंत इस यह कह रहा है वो, अगला क्या कहए बिजिए और आक्षे के अलारा है, के साय। तो यहां पर उन्होंने क्या दिया था, प्रथिवी के घूर और आक्छ का जुगा, उन्होंने क्या गाता कि ये प्रथिवी जो समय, यानि बहुत लंबे समय के बाद, हजारों साल में अपने अक्ष पे जुगती है, और सीधी हो जाती है, यानि कभी ऐसी पोजीशन में होग तो आपको यह बता होना कि यह बस केवल कि कौन-कौन से उन्होंने सिधान दिये थे, ज्यादा डिप में आपको पहने की जरुत नहीं है, ठीक है, आपका अगला क्या कह रहा है, प्रतिवी की सूर्ज से अपसौर या उपसौर की स्थिति, ठीक है, तो अपसौर जा होता है, ह ठीक है, इसको बोलते हैं हम अपसौर, जब अधिकतम दूरी होती है, अब जब क्या होता है, प्रतिवी सूर्ज से सबसे नजदीग होती है, तो उससे हम बोलेंगे उपसौर, यह हो जाएगा आपका उपसौर, तो आपको यह किलियर हो जाना चाहिए, ठीक है, और चौथा रbla तरहा गया, वह लिखा हुआ है स्टीटमेंट्स, सौर्ड विक्करण, तो सौर विक्करण से उन्हें ने कोई बी सस्वंधित सिधान्त नहीं दिया है था, तो उस्स हमारा पूछा है कि कौन सा उनके खँगोली परिवर्तर के खँगोली सिधान्त से सम्धित नहीं है, ह प्रिटिवि की दूरी पर अवस्था बदलना जलवायू परिविर्तन का कारक है कौन जो पृतिवी होती है उसकी दूरी में और अवस्था बदलने में इसे जलवाई परिवर्तन की घटना होती है जो अभी हमें उपर देखे हैं ठीक है तो वही एक किस ने दिया था आपका ये आपका दिया था मिल्टन मिलान कोविच ये एक रसिया के विद्वान है ख़वोल शास्तरी है ठीक है इनका नाम तो रसिया के दूरा जो नाम होते है थो अजीब से होते हैं तो उसी से आथ कर लिजे मिल्टन मिलान कोविच ठीक है तो ये आप याद कर सकते हैं चलिए आगे देख लेते हैं अगला कोशन आपका क्या कह रहा है अगला कोशन आपका ये दे कि निम्द में से ठीक है किस्य जलवाई परिवर्तन का क्रायोजेनिक संकेतक प्राप्त कियाता है तो क्रायोजेनिक होता क्या है क्रायो का मतलब होता है बहुत ही निम्द तात्मान ठीक है तो उसने क्या पूछा है कि क्रायोजेनिक संकेतक प्राप्त कहां से होता है तो कहां स से प्राप्त होते हैं आई स्कोर से प्राप्त होते हैं आई स्कोर यानिक बर्ष से जो आपके धुरुवी छेत्रों में बर्ष जमा हुई है यापके दच्छडी धुरुव आपका वहां पर जो बर्ष जमा हुई है तो वहां से हम पता लगा सकते हैं वहां पर हम वैज्यानि परिवर्तन हुए ठीक है तो जलवाई परिवर्तन को ग्याद करने में हम किसका यूज करते हैं क्रायोगेनिक संकेतक का और क्रायोगेनिक संकेतक होता क्या है आई स्कोर ठीक है अगला देख लेते हैं अगला कोशन आपका क्या कह रहा है अगला कोशन आपका ये कह रहा है कि निम लिखित कत्नों में से कौन सा एसिया पैसिफिक संग के सदस्यों के संबंध में सही है अब एसिया पैसिफिक संग ये क्या होता आपका है एसिया पैसिफिक संग का मतलब यह हुआ वह देश, एसिया का वह देश, एसिया के वह देश होते हैं आपके Asia और Pacific संग्णा, निकि Asia के देश और Pacific या निकि परसांत महसागर, तो ऐसे देश इनकी क्या है, परसांत महसागर से जो है सीमाय शक्ति या निकि प्रसांत महासागर के तट पे जो बसे हुए देश हैं, उसके बारे बात कर रहा है, तो पहला statement क्या कह रहा है, कि उनकी जनसंख्या जो है, विस्टु की जनसंख्या का कितना है, 45%, कितना बताया उसने है, 45%, ठीक है, फिर दूसरा statement क्या दे रखा आपका है, कि, यह कर लिए व वे जनकी जो देश हैं, वे विस्टु की 48% उर्जा का उप्योग करते हैं, दूसरा statement इधर रखा है, तीसरा क्या है, वे विस्टु की 48% जो है आपकी ग्रीन हाउस गैस को निस्तारन मतलब उत्सरजन करते हैं, निस्तारन का मतलब का होता है, निकालना, उत्सरजन करना, ठ के लिए उत्तरदाई है, चौधा क्या हुआ, क्योटो प्रोटोकाल का समर्थन देना चाहते हैं, निकि ये देश जो है, क्या करते हैं, क्योटो प्रोटोकाल का समर्थन करते हैं, तो हमको क्या कहना है, कि कौन सा सही उत्तर चुनिए, ठीक हमको इसमें से सही उत्तर चुनन तो यह आपका statement गलत हो गया, क्योंकि कितना है यह 41% के आसपास जंसंख्या रहती है यहाँ पर, तो पहला statement आपका wrong हो गया, तो यह गलत हो गया आपका option, यह गलत हो गया आपका option, बचा गया 234 आपका जो राइट एंसर होगा, चलिए अगला question देख लेते हैं, अगला question कहा रहा है कि 50 से अधिक देशों द्वारा समर्थित संयुत राष्टर का मौसं परिवर्तन समझ होता कब होगा, यानि कि, जो मौसं परिवर्तन समझ होगा है, तो इसमें हारा answer क्या हो गईगा, मौसं परिवर्तन जो समझ होता हुआ था आपका option क्या दे रखे हैं, पहला है March 21, 1994, ठीक है, तो यहाँ पर date हमको याद करने पड़ेगी, कि March 1921, 21 March को, आपको हुआ था, यह 1994 में, समझोता है, यह हुआ था, यह fact है, आप इसको अपना note का लीजिए, अगर आपको आता नहीं है, और इसको याद का लीजिए, बापा अगला question क्या रहा है, momentum for change climate, neutral now, ठीक है, यह पहल है, यह कहरा है, momentum for change climate, neutral now, यहां पहल किसके द्वारा, प्रवर्तित के मतलब किसने सुरू की है, ठीक है, तो किसके द्वारा यह सुरू की गई है, हमको इसका answer बताना है, तो आपको यह पता होना चाहिए, यह जो पहल शूर की गई है यह किसके दौर की गई है UNFCC नहीं कि यह वाला तो युनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क ओन क्लाइमेट चेंज के ठीक है कन्वेंशन ओन क्लाइमेट चेंज जो उसका सचवाल है उसने यह इसको शुरू किया गया है उसके द्वारा तो हमें से याद रखिए कि मोमे क्या है निम लिखित में से कौन सा कथन हरित जलवायू कोस अनिके ग्रीन क्लाइमेट फंड इसको इंग्लिस में क्या वह लेंगी जी सी अपन के लिए सही नहीं है तो हमको बताना है जी सी अफ के बारे में क्या गलत है इसमें लिखा हुआ है तो क्या लिखा हुआ है पहला आपक्षन यह गलत है, क्यों? क्योंकि इसी स्थापना 2010 में की गरी थी कानकून्त संविलन में, ठीक है? कानकून जो आपका एक सहर है, कहां है, मेक्सिको में है, ठीक है? तो वहाँ पे इसका किया गया था यह, तो पहला यह आपका आपका आपकोन होना चीये था, ठीक है इस किस्थापना कानकुन में हो थी बाकी के statement आपके सही हैं तो आपका right answer क्या हो रहेगा ये पहला ठीक है चली अगला दिख लेते हैं अगला क्या का दे रखा है अगला दे रखा है हारित जलवायू निधी अनि कि अभी विडियों हमने उपर देखा है green climate funding GCF के बारे में कौन सा कथन सही है हमको ये बताना है कि निमने लिखी में सर्व कथन दे रखे हैं GCF के बारे में उसमें कौन सा कथन जो है सही है तो अब देख लेते हैं पहला statement क्या कह रहा है पहला statement यह दे रखा है यहाँ विकास सील देशों का जलवायू परिवर्तन का सामना करने ही तू अनुकूलन यानिकि इसको एडॉप्ट कर लेना और निवनी करना यानिकि उसके प्रभाव को कम करना कि इसके प्रभाव को जलवायू होगा चाइना होगे यह क्या गरीब देश हैं ठीक है अनि जो अफरीका के देश होगे विकास सील देश है न ये ठीक है तो ऐसे अगर डेश जो होंगे तो क्या अगर मालो जलवाईव परिवर्तन होगा तो क्या सबसे आदा प्रभाव तो इन पर ही पड़ेगा न अमेरिका ह क्या जलवाईव परिवर्तन के प्रभाव से बचाने के लिए जो सहायता दी जाएगी इसके लिए जो है जी सीएफ का गठन किया गया था ठीक है अगला क्या है इसे यू एन ईपी ओई सीडी एसिया कास बैंक और विस बैंक के तत्वाधान में स्थापिट किया गया है तो दूसरा शेटमेंट गलत है क्यों क्यों क्योंकि जी सी एफ का गठन किसके तो रखिया गया यू एन एफ ट्रपल सी यानि के अभी हमने उपर देखा था इसके जो है जी सी एफ का गठन किया गया है तो बहुत ही महतपूर ये आपका संगठन होता है ये क्लाइमेट चेंज के लिए जो है काफी कार कर रहा है ठीक है तो हमेशा व्याद रखेंगे यू एन एफ सी सी के बारे में ठीक है इसके जो महतपूर यो कार है वो देखेंगे हम ठीक है चलिए आगे देख लेते हैं अगला तो इसमें हमारा एंसर क्या हो जाएगा only one is right तो केवल एक हमारा एं अब हिंदी देख लिए यहां पर कितनी खतरनाक दे रखी है प्रतिवी काल आपने तो कभी सुना ही नहीं होगा लेकिन सब लोग इने सुना होगा अर्थ आवर के बारे में ठीक है तो वही है यह अर्थ आवर इसलिए अपने आपको थोड़ा इंगलीज के लिए तयार ही है तो पहला कोशिन क्या दे रखा यहां यू एन एपी तथा यूनेस्को का उपकरमण है कहने का मलब है यूनेप और यूनेस्को को दारा चला जाता है यह पहला स्टेटमेंट यह होगा दूसरा क्या कह रहा है यहां एक आंधोलन है जिसमें प्रतिभागी यानि जो पा की आओ सकता के बारे में जागरुकता लाने का अंदुलन है यूने कि लोगों को अगेर्नेस के लिए यह चला जाता है किसके लिए जो क्लाइमेट. चेंज हो रहा है और प्रत्वी और प्रत्वी प्रत्वी नकारात्म परभा做out होंगे माक्ने लगोlles के अंदर जागरुक जो चलाता है, कौन चलाता है, WWF जो आपका होता है, WWF ये, इसका क्या बोलते है, Worldwide Fund for Nature, इसके फुलकॉर्म क्या है, Worldwide Fund for Nature, इसके दौरा ये आयोजित किया जाता है, तो आप इसको याद कर लेजे, कि अर्थावर जो होता है, WWF दौरा आयोजित किया जाता है, और इसमें हो यहां पर दो और तीन हमारा जो है राइट एंसर हो जाएगा ठीक है चली आगे दिख लेते हैं अगला कोसिंग का करा है करते हैं मैं चेस्ट्र विश्व विद्राले के वैग्यानिकों ने जो मैंचेस्ट्र रही है, मैंचेस्ट्र कहां पड़ेका आपको का है मिल जाएगा आपको ठीक है कि वैग्यानिकों ने हाल में अभियंतर्ण दौरा याणि कि इंजीनिरिंग को क्या बोलते हैं अभियंतर्ण बोलते हैं तो थोड़ा हिंदी याद करिए थोड़ा बहुत कठीन है आप तो इंग्लिस में भी पड़ सकते हैं इसको अभियंतर्ण द्वारा यानि कि इंजिनिरिंग के माध्यम से, द्वारा पैसिफिक महसागर के उपर, जो अपना पैसिफिक ओसियन है, उसके उपर चमकीले बादल उत्पन कर, ग्लोबल वार्मिंग के बढ़ने पर, रोक लगाने का सुझाओ दिया है, मोने, इसकी पूर्ती के लिए वाता वरण यानि कि वायो मंडल में, तो पहला उप्सन क्या है, सिल्वर लवन, दूसरा क्या है, लहो चूण, और तीसरा है, समुदरी जल, और चौथा है आपका जिफ्सम, तो आपका एंसर क्या हो जाएगा, तीसरा, समुदरी जल को हम शड़केंगे, चुकि बादल बनाने है हमको, तो बादल बनाने के लिए क्या है, हमको पानी चुका चुका करना पड़ेगा, तो यह समुदर का जल होता है, उसका जो है चुर्गाव क्याता है, अभी होता कैसे है, देख लीजा आप कैसे बनते हैं, वालों सपोस्रेट प्र्थिवी है आपकी, ठीके, प्र्थिव प्र्थिवी के तापमान में ब्रद्धी हो रहती है, ताप में क्या हो रही है, तो इन व्यज्यानिकों को क्या मानना है, इनका कहना है कि अगर हम प्र्थिवी पर सूर्य के जो सूर्य आपका तापमान यानि स्लावर विक्रण है, अगर उसको ही आने ना दे तो हम क्या कर ग्लोबल वार्मिंग को कम कर सकते हैं, उनका मानना है, ठीक है, तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर बादल बना देंगे, वायो मंडल में, अगर वायो मंडल में बादल होगा, तो यहां से जो सूरी का प्रकास आएगा, और यहीं से टकरा के वापस रफलेक्ट हो जाए है, ठीक है, तो उसी के बारे में यह कोशन पूछा गया था, तो बहुत ही कॉंसेप्ट्चुल कोशन है, ऐसे कोशन को आप तभी कर पाएंगे, तो आपके कॉंसेप्ट क्लियर होंगे, पहले तो आपको पता होना चाहिए, इसमें के ग्लोबल वार्मिंग होती ही क्या है, अब यह कैसे होती है, तभी तो रोख पाएंगे उसको अप, ठीक है, तो यह बहुत अच्छा कोशन था, UPSC का कोशन आये हुआ है, और आगे आने वाले समय में किसी भी इग्जाम में आ सकता है, चलिए अगले दिख लेते कोशन को, क्योटो प्रोटोकाल निम्न में से किस समय थे, ठीक है, तो आपको पता है क्योटो प्रोटोकाल जो आपका था, किस समय थे, ग्रीन हाउस गैस, एक तो है आपका यहां पर दे रखा है, तो पहला है वायू प्रदूश्ण हो गया, तीसरा है, जलवायू परिवर्तन हो गया और चौथा क्या आपका जल हो रहा है ठीक है तो जलवाई परिवर्तन को रोकनी के लिए किया गया था ये ठीक है ये क्या है तो हमारा एंसर क्या हो रहा है कि जलवाई परिवर्तन ठीक है धान अकिए कि बहुत से लोग कि इसमें कर राइट एंसर होगा बहुत से लोग इसमें कन्फूज होकर के ग्रीन ह भी लगा देते हैं अगला कोशन क्या है वर्स 1997 में ठीक है वर्स 1997 में परियावरन सम्मेलन आयोजित किया गया था तो उसने पूछा है कि कहां पर किया गया था ठीक है वर्स 1997 में तो आपको पता है सबसे पहले आपका स्टार्ट हुआ था कहां 1992 में हुआ था आपका ये उसके पास 5 साल के बाद आया था आपका 1997 में इसका आयोजन किया गया था जापान का एक सहर है आपका क्योटो वहां पे किया गया था तो जो 1997 में बिश्टू परियावण सम्वेलन हुआ था इसको बोलते हैं अर्थ समिट प्लस 5 भी बोलते हैं ठीक है तो कि 5 साल के बाद हुआ था ये ठीक है तो ये क्या हुआ था क्योटो में हुआ था ठीक है तो जापान का एक सहर है क्योटो वहाँ पर इसका कथन के लिए सकते नहीं है, तो CDM होता क्या है, तो इसको बोलते हैं, clean development mechanism, CDM के full form क्या है, clean development mechanism, ठीक है, तो हमको बताना है कि कौन सा इसमें गलब statement है, तो आप हमको देखना है, पहला statement क्या दे रखा है, यहां हरित ग्रह, ठीक है, यहां हरित ग्रह के उस सर्जन को नियंतित क करता है, ठीक है, दूसरा statement क्या दे रखा है, इसमें, यहां, ग्लोबी तापी करण को कम करता है, ग्लोबी तापी करण का मनलब global warming को कम करना, ठीक है, तीसरा क्या आपका है, क्योटो प्रोटोकॉल ने इसका सतत विकास के आकलन के लिए सुधाव दिया है, ठीक है, तो तीस आपका statement यह दे रखा है, यह विक्रसित देशों को विकास सील देशों की परियोजनाओं में पूंजी लगाने का निसेद करता है, यह तो होई नहीं सकता, गवी वी, ऐसा कोई थोड़ो समित बनेगा, जो कहेगा कि विकास सील देशों में जो परियोजनाओं चल रही है, ठीक है, बहुत यासान कोईशन था, कुछ कोईशन ऐसे होते हैं जो आप्शन को देखके लग जाते हैं, अगला कोईशन क्या कह रहा है, अगला कोईशन आप ये कह रहा है कि ग्रीन हाउस गैस प्रोटोकाल क्या है, तो पहला स्टेटमेंट क्या दे रहता, यह सरकार एवं गवसाय को नेतर्त देने वाले व्यक्तियों के लिए, ग्रीन हाउस गैस उसर्जन को समझने, परिमार नधारित करने, एवं परवंधन है, तो अंतर राश्ट्रिय लेखक करन साधन है, ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट क्या दे रखा है ये, अगला कोईशन ये कह रहा है, इस्टेटमेंट दे रखा है, यहाँ ग्रीन हाउस गैस उसर्जन, ठीक है, यहाँ ग्रीन हाउस गैस उसर्जन को कम करने और परितंत्र अनकूल ये प्रोदोगिकियों को अपनाने हेतू विकास सील देसों को वित्तिय, विकास सील देसों को वित्तिय, प्रोसाहन प्रदान करने की संयुक्त राश्टर की एक पहल है दूसरा स्टेटमेंट हो गया तीसरा स्टेटमेंट क्या दे रखा यह वर्स 2022 तक ग्रीन हाउस गया सुसरजन को एक भी निर्दिश्ट इस्तर तक कम करने हेतू संयुक्त राश्टर के सभी सदस्यों द्वारा अनुसमर्थित एवं अन्ता सरकारी समझ होता है और चौथा स्टेटमेंट है यहां विस सुबाइन के द्वारा पोसित बहु पच्छी आर इडी डी प्लस पहलों में से एक है तो हमारा उसने पूछा था कि जो ग्रीन हाउस प्रोटो काल क्या है तो ग्रीन हाउस आपका प्रोटो काल होता है क्य इसलिए आपको यह थोड़ लगेगा ठीक है तो यूपीस्टी में ऐसे यह हाई-लेवल के कोश्चन वहाँ पर पूछे आते हैं अगला कोश्चन आपको क्या कह रहा है अगला कोश्चन आपको यह कह रहा है कि निम्न लिखित कत्लों पर विचार कीजिए क्योटो प्रोटो काल सन 2005 से प्रोभावी हुआ तो आपको पता है हमने अभी बताया है क्या क्योटो प्रोटो काल के बारे में हमने बताया था ठीक तो यह जो आया के परहाद 1997 में आया था क्योटो प्रोटोकॉल ठीक है जापान का एक सहर है वहाँ पर हुआ था सम्मिट और इसको प्रहावी कब किया गया तो पहला अपका आप्शन राइट हो गया अगला क्योटो प्रोटोकॉल मुख्य रूप से ग्रीन हाउस गैसों के न अब ग्रीन हाउस गैस के रुप में पांच गुना अधिक प्रभवी होती हे तो यह टैटमोंघ है आपका ठीक है जो कारवन डायकसाईड का जो लाइफ इस्पेन होता है जीवनकाल वह मिठेन से कम होता है ठीक है समझ यह आप इसका मतलब कार्बन डायक्साइड का जो life span जीवन काल होता है वो मिथेन से कम होता है यानि कि अगर वायो मंडल में CO2 है तो वो जल्दी नस्ट हो जाएगी compared to मिथेन के मिथेन का लेकिन वर्तमान समय में कार्बन डायक्साइड की मात्र जादा है वायो मंडल में जो cool green house gas हों का उमलब जो effect हो रही है यानि कि जो global warming हो रही है उसकी जिम्मेदारी जो है सबसे अधिक इसी की है carbon dioxide यह 60% जिम्मेदार है ठीक है जतना global warming हो रही है ुसका 60% CO2 की वज़े से हो रहा है लेकिन अगर बात करें हम महाँ पर कि कौन सी गयस जादा अधिक प्रभावी है तो वो मिथेन होगी CO2 और मिथेन के बीच में ठीक है तो मिथेन अधिक है जो अगर एक बार एक्मास्फियर में चली गई तो लंबे समय तक एक्मास्फियर में बनी रहेगी ठीक है तो आपको क्लियर हो जाना चाहिए तो आपका हमारा एंसर क्या हो रहेगा इसमें क्या पूछा गया है इसमें पूछा गया है आपका इसमें पूछा यह गया होगा कौन सा स्टेटमेंट जो है गलत है तो हमारा जो स्टेटमेंट है कौन सा गलत हो रहेगा इसमें आपका यह स्टेटम एवं भूम अंडलियत आपन के संदर्व में ठीक है CO2 सर्जन एवं भूम अंडलियत आपन अनि Global Warming के संदर्व में UNFCC के अंतरगत उस बाजार संचालित युक्ती का नाम है जो विकास सील देशों को विकसित देशों से प्रोस्ताहन उपलब दकराती है यहनि कि विकास सील देश है और जो विकसित देश है उनके मद प्रोस्ताहन उपलब दकराती है ठीक है ताकि वे अच्छी प्रोदोग की अपना कर Green House Gas उसलियन जो है कम कर सकें यहनि इससे जो विकास सील देश है वो अपना क्या कर सकें? Green house gas जो है उसके उसर्जन को कम कर सकें. तो कौन जापतन होगा? पहला है carbon footprint, दूसरा क्या है carbon credit rating होता है, तीसरा क्या है स्वच्च विकास युक्ती, और चौथा क्या है उसर्जन निम्नी करर मानक? आपका answer क्या हो जाए क्या स्वच्च विकास युक् कम हो और CO2 का जो उत्तरजन हो रहा है लगातार उसको कम किया जा सके ठीक है तो आपका यह answer हो जाएगा चलिए आगे देख लेता है अगला question आपका यह कह रहा है कि निम्नी लिखित कर्मों पर विचार कीजिए carbon जमाओ carbon credit के बारे में स्वच्च विकास युक्ती, ठीक है? क्योटो नवाचार युक्तियों में से क्या कह रहा है? एक है उसने statement पहला दिया है ठीक है? अगला statement क्या कह रहा है? CDM के अंतरगत कार्यानिवित होने वाली परियोजनाय केवल सनलगनक वन देशों से संबन दित हैं ठीक है? तो इसमें जो आपका right answer हो जाएगा यह आपका option गलत हो गया तो जो पहला वाला statement है वही आपका सही हो जाएगा. ठीक है? चलिए अगला question देख लेते हैं. अगला question यह कह रहा है मानो कति विदियों को प्रतेक्श एवम आप्रतेक्शन की direct और indirect आलंबन प्रदान करने में उत्पन ग्रीन हाउस गैस होने की की जो कुल मात ग्रीन हाउस गैस हो कि कुल मातरा होती है उसको हम क्या बोलते हैं? Carbon footprint. तो हमारा answer क्या हो जाएगा? Carbon footprint. तो यह important question है. अगर इंगलीज में आप याद करेंगे तो आपको याद रहेगा. Carbon प्रदिचिन ने याद करेंगे तो थोड़ा हो सकता आपको याद करने में दिक्कत हो. ठीक है? तो इंगलीज में याद के लि पहचान करके बताना है कि carbon credit के संबन्द में ये गलत statement दे रखा है. ठीक है? तो पहला statement क्या दे रखा है? Carbon credit प्रणाली Kyoto Protocol के संयोजन में संपुष्ट की गई. इसका मतलब तो हिंदी देख लिए कितनी खतनाक दे रखी है. ये UPC का आया होगा question है. और आप देख लिए कि हि हिंदी का विद्वान होगा उसको भी समझनी आएगा ये. संपुष्ट क्या होता है? ठीक है? तो वही है इंग्लिस में भी आप थोड़ अपना पकड़ को मर्बूत कीजिए. क्योंकि आपको exam hall में ऐसी ही हिंदी मिलने वाली है और अगर आपको question सही करने हैं तो इंग्लि क्रेडिट जो प्रणाली कब आई है क्योटो प्रोटोगाल से आई है अब लेखे उसके language कैसी दे रखी गया बच्चे को समझ नहाए कुछ. अगला क्यास दे रखा है कारबन क्रेडिट उन देसों या समूं को प्रदत की जाती है जो ग्रीन हाउस गैसों का उस सर्जन घट कर उसे उस सर्जन अभ्यंस के नीचे ला चुके होते हैं यानि कि ये उसको बोलते हैं जो डेस ग्रीन हाउस गैस के उस सर्जन में कमी लाते हैं उससे तंबंदित है ठीक है फिर तीसरा क्या स्टेटमेंट दे रखा है कारबन क्रेडिट का लच्छ जो है कारबन क्रेडिट तो यह तो statement बिल्कुल सही होगा आपका, ठीक है? चलिए अगला statement देख लेते हैं, अगला statement यह दे रखा है कि carbon credit का जो क्रेविक्रे, carbon credit का क्रेविक्रे सहीवत राष्ट परियावरन कारिकरम के द्वारा, समय समय पर नियत मूलियों के आधार पर किया आता है, तो यह आपका statement गलत है, क्यों? क्योंकि यहां पर नियत मूल ही नहीं होता है, यह बाजार आधार मूल होता है, मार्केट में जो rate होगा, उसके आधार पर होता है, अब यह होता क्या है carbon credit, अब ऐसे समझ लीजिए आप, एक कोई है, एक क्यों दो से है, एक ग्जाम्पल के लिए हम भूटा अब चाइना माल लेते हैं, तो यह carbon का diet side का ज्यादा उत्वादन कर रहा है, ठीक, उस सर्दन कर रहा है, तो ऐसे में क्या होगा, हम पैसे के माध्यम से इससे खरीद लेंगे, इसके bond go, ठीक है, carbon credit बोलेंगे इसको हम, ठीक है, जिससे क्या है, हम उससे, इसको फाइदा मिल हमने इसके, जो उससर्दन इसको करना था, वो उससर्दन हमने कर दिया, और उसके बदले में हमने इसको पैसे दे दिये, इसको क्या बोलेंगे, carbon credit, ठीक है, तो आपको इस समझ में आ गया होगा कि carbon credit होता क्या है, ठीक है, और इसका मूल कौन निधायत करेगा, क्यानी कि ए ऐसे questions जो है, UPSC में पूछाते हैं, तो अच्छा question था ये, ठीक है, अगला question का गया है, बायो carbon fund initiative for sustainable forest landscape का प्रवंधन निम्लिखित में से कौन करता है, तो ये पूछा गया है, तो इसमें क्या है, आपको याद करना पड़ेगा, ये fact है, क्या कि बायो carbon fund initiative for sustainable forest landscape का प्रवंध प्रवंधन कारता है, विस्सुबैंग करता है, इस चीच को याद कर लेजे कि इसका प्रवंधन जो है विस्सुबैंग के द्वारा ही किया जाता है, ठीक है, तो आज के हमारी ये टुम्टी questions हो गया होंगे, और आज का जो question पर देखा होगा आपने test जो हमार रहा होगा, तो ये tough level का था, क्योभी इसमें जो है UPSC के काफी questions को मैंने सामिल किया था, और ये tough question था, question paper था आपके लिए, तो I hope लेकिन आगर आपने concept आपके clear होंगे, तो आपने काफी questions को write कर लिया होगा, ठीक है, छलिए, मिलते हैं फिरम इसके बात next video में, अगर आप हमारी चैनल पर नए हूँ, तो हमारी चैनल को subscribe कर दीजेगा, और जो bell icon है इसको भी press कर दीजेगा, ताकि आपको जो है, आगे आने वाले जो videos होंगे, उनके notification बिल जाएंगे आपको, ठीक है, और अगर आपको video जो पिसंद आया हो, तो आप इसे like कर दीजेगा, और अपने दोस्तों क साथ भी share कर दीजेगा, okay, thank you.